नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ UMT Pro का हमारा नया टॉपिक है कि इसमें हम आपको Samsung के बारे में बताएंगे कि Samsung के मोबाइल फ़ोन को हम लोग किस तरीके से Unlock करते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि Samsung के मोबाइल फ़ोन को Flash कैसे किया जाता है या Samsung के मोबाइल फ़ोन को Unlock कैसे किया जाता है, उसके बारे में मैं आज आपको वीडियो देने वाला हूँ। तो आज हम लोग जो हमारा टॉपिक है UMT Pro में हम लोग Samsung के बारे में सीखने वाले हैं। Samsung मतलब हमारे पास कोई Samsung कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है तो Samsung कंपनी के मोबाइल फ़ोन को हम लोग किस तरीके से Unlock करते हैं, Samsung कंपनी के फ़ोन को किस तरीके से रिपेयरिंग करते हैं, तो आज की वीडियो में हम लोग ये सीखने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आज जो हम लोग टॉपिक सीखने वाले हैं वो Samsung के बारे में सीखने वाले हैं। मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-TECH INSTITUTE से Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप है, इस तरीके से रिपेयरिंग का टेक्निकली कोर्स आपको सिखाया जाता है। तो आज की वीडियो में जो मैं आपको देने वाला हूँ वो Samsung के बारे में। तो चलिए हम वीडियो के बारे में आगे बढ़ते हैं कि क्या Samsung में क्या सारी चीज़ें जिन चीज़ों को सीखेंगे। सबसे पहली बात, UMT Pro में जो हम Samsung के मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करते हैं तो Samsung के मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने के लिए एक हमारा होता है GSM Ultimate 5.5.1। एक हमारा ये दिया हुआ Samsung GSM Ultimate 5.5.1। यहाँ पर हम लोग Samsung के मोबाइल फ़ोन हैं, Asus के मोबाइल फ़ोन हैं, और भी ऐसे LG के मोबाइल फ़ोन आते हैं, या और भी ADB mode द्वारा मोबाइल फ़ोन को जो FRP reset किया जाता है, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग यहाँ पर सीखते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग अपने डोंगल को लगाते हैं। ये डोंगल है हमारा, इस डोंगल को हम लोग क्या करेंगे, अपने सिस्टम पर लगा देंगे। जब डोंगल को आप सिस्टम पे लगा देंगे तो सिस्टम पे लगाने के बाद डोंगल को कैसे यूज करेंगे, कैसे एक्सेस करेंगे, तो हम लोग अपने सिस्टम पे चलते हैं। हम अपने सिस्टम से कनेक्ट हो जाते हैं। हमने डोंगल को लगा दिया। डोंगल को लगाने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, हम लोग UMT support को ओपन करेंगे। UMT support open करेंगे। UMT support open करने के बाद हम लोग इंस्टॉलर में जाएंगे। इंस्टॉलर में जाने के बाद जैसे मैंने आपको बताया था UMT GSM 5.5.1 Indian version international, दो तरीके के आते हैं, एक इंडियन आता है, दूसरा क्या आता है इंटरनेशनल आता है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। ये तो ये दो आते हैं, एक आता है इंडियन आता है, दूसरा इंटरनेशनल आता है। तो हम लोग क्या करते हैं, मोस्टली इंडियन वाले का यूज करते हैं।
ये एक हमारे जितने भी सारे जो, <coughs> जो नए लोग हैं सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने के लिए एक हमारा बहुत अच्छा डोंगल है। इसके माध्यम से आप सारे मोबाइल फ़ोन के फ़िलहाल ज़्यादातर मोस्टली जो रनिंग मोबाइल फ़ोन चल रहे हैं सारे मोबाइल फ़ोन के आप आसानी से ईजिली से अनलॉकिंग कर सकते हैं, फ्लैशिंग कर सकते हैं, या सॉफ्टवेयर में जो भी सारी प्रॉब्लम आती है उन काफ़ी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसको डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के लिए इसको ओके किया, स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद ये हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो डाउनलोड करने का जो तरीका होता है इसके नेट के स्पीड को डिपेंड करता है कि हम देखेंगे हमारे नेट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। जब हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा तो उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे कि इसको यूज करेंगे और कैसे यूज करेंगे इसका तरीका हम आपको सिखाते हैं। दोस्तों ये वीडियो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना रहा हूँ और अगर मैं आपको बताऊँ इतने सारी वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो मुझे लगता है कि सॉफ्टवेयर में काफ़ी सारी चीज़ें आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। किस तरीके से मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है, कैसे सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को रिपेयर किया जाएगा, ये सारा चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो में दे रहा हूँ। और अगर आप पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। ये अपना जो ट्रेनिंग सेंटर है ये कानपुर सागर मार्केट में पड़ता है और कानपुर रेलवे स्टेशन जो पड़ता है उसके नियर अबाउट समथिंग 200-300 मीटर दूरी पर है। आप आराम से पैदल का वॉकिंग के डिस्टेंस है, आप आराम से आ सकते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, लोकेशन में जाएंगे। लोकेशन में जाने के बाद फिर हम लोग देखेंगे हमारा कहाँ पर डाउनलोड हो गया। तो ये डाउनलोड हो गया है, इसे हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जब ये ओपन हो जाएगा तो इंस्टॉल करने के लिए बोलेगा क्या आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं, यस करेंगे। तो जैसे ही आप यस करेंगे तो आपकी स्क्रीन में एक इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा। I accept, next, next, और ये आपके सिस्टम में UMT support का ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है। जैसे ही आप इंस्टॉल हो जाएगा तो फिर उसके बाद आप इसको आसानी से यूज कर सकते हैं। इसके माध्यम से Samsung के जितने भी पुराने मोबाइल फ़ोन आते हैं जिसमें होम की का ऑप्शन आता है, वो सारे मोबाइल फ़ोन मोस्टली इसके माध्यम से हम लोग Unlock कर सकते हैं। या आप ऐसा कर सकते हैं जो 8.7 पॉइंट वर्जन से जितने सारे नीचे के मोबाइल फ़ोन थे वो सारे मोबाइल फ़ोन का आप इसे Unlock कर सकते हैं। एक बात मैं आपको और कहना चाहता हूँ, Samsung के जितने भी फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन हार्ड रीसेट हो जाते हैं। आप उनको हार्ड रीसेट करेंगे तो आसानी से हार्ड रीसेट हो जाएंगे। बस प्रॉब्लम ये आती है कि वो थोड़ा सा फ़ोन एफआरपी में परेशान करते हैं। एफआरपी लग जाता है तो उसको यूट्यूब में वीडियो देखना पड़ता है, बाईपास करना पड़ता है, समय लगता है, टाइम लगता है, मेहनत लगती है। तो हम लोग इसके माध्यम से जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन के एफआरपी को हम लोग क्या कर लेते हैं, बाईपास कर लेते हैं। नेक्स्ट, अगर आप देखेंगे आपके स्क्रीन पे इंस्टॉल होकर के आ गया है ये। आप इसे ओपन करेंगे और वेट करेंगे। डोंगल में देखिए लाइट ब्लिंक कर रही है, ओपन होने वाला है। देखिए इसमें सब पूरा लिख करके आता है कि UMT team और उपयोगकर्ता के बीच में कानूनी समझौता। भारतीय उपयोगकर्ता के लिए UMT का केवल भारतीय संस्करण है, अंतर्राष्ट्रीय संस्करण केवल अंतर्राष्ट्रीय उपयोगकर्ताओं के लिए है। इसका भारतीय उपमहाद्वीप में उपयोग करना अवैध है। इस सॉफ्टवेयर का विकास उस फोन अथवा टैबलेट इत्यादि की उत्पादकता कार्य प्रणाली में सुधार के लिए किया गया है जिसका सॉफ्टवेयर में उपयोग करना के पास मालिकाना हक प्राप्त हो। मतलब इसका कहने का मतलब है आप उसी मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करें या उसी मोबाइल फ़ोन का अनलॉकिंग करें, उसी मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग करें जिस मोबाइल फ़ोन का कस्टमर का ही मोबाइल फ़ोन हो, मतलब कस्टमर ही उस मोबाइल फ़ोन का ऑनर हो। जैसे यहाँ पर क्या लिखा है, उपयोगकर्ता का मालिकाना हक प्राप्त हो, मतलब वो खुद ही उस मोबाइल फ़ोन का मालिक हो। ऐसा नहीं कि कोई भी दूसरे मोबाइल फ़ोन का आपसे आता है Unlock करा लेता है तो ये क्राइम में आ जाता है। इस सॉफ्टवेयर में कुछ ऐसी सुविधाएं दी गई हैं जो दुनिया के कुछ या सभी देशों में अमान्य या अवैध घोषित हैं। कृपया इस सॉफ्टवेयर का उपयोग करने से पहले अपने स्थानीय कानून से जांच लें और अपने स्थानीय कानून से सलाह से संपर्क कर लें। इस सॉफ्टवेयर के लिए ऐसे किसी अवैध कानूनी रूप से अमान्य उपयोग की निंदा करते हैं। इस सॉफ्टवेयर का किसी भी अवैध कार्य अवैध प्रयोग करने के लिए पकड़े जाने पर केवल उपयोगकर्ता ही जिम्मेदार होगा, ना तो इसमें बेचने वाला ना तो इसको सेल्समैन।
हेलो।
तो इस तरीके से ये सारा सब कुछ इसमें पूरा डिटेल लिखा हुआ है, आप चाहें तो डिटेल को पढ़ सकते हैं।
वो उसी के पीछे है।
I accept करेंगे,
कार पार्किंग है उसी के बगल में उसी के सामने।
एक्सेप्ट कर लेंगे। जैसे आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो एक्सेप्ट करने के बाद आपकी स्क्रीन में खुल जाएगा। ये देखिए, ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है ये हमारी स्क्रीन पे खुल चुका है। हमारी स्क्रीन में खुलने के बाद ये हमारा सॉफ्टवेयर खुल गया है। सबसे पहली बात हम जैसे बात करेंगे कि Samsung के मोबाइल फ़ोन में, Samsung मोबाइल फ़ोन में चले गए, यहाँ पर Samsung का कॉलम आ रहा है, Samsung का है, Samsung स्नॉस है, एलजी है, एलजी एंड्रॉयड दिया हुआ। तो हम लोग क्या करेंगे, Samsung के मोबाइल फ़ोन में पहले चले जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर अल्टीमेट फ्लैशर का ऑप्शन आता है, इसमें क्लिक करेंगे तो इस तरीके से हमारा सॉफ्टवेयर बॉक्स खुल जाएगा। यदि आप किसी भी मोबाइल फ़ोन में फ्लैशिंग करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, फ्लैशिंग करना चाहते हैं, तो फ्लैशिंग करने के लिए यहाँ पर जितनी भी सारी फाइल होती हैं, बी एल है, ए पी है, सी पी है, सी एस सी, चारों फाइलों को आप लोग लोड कर देते हैं। लोड करने के बाद Flash पे क्लिक कर देते हैं। अब देखिए फाइल लोड कैसे होती है। फाइल को लोड करने के लिए आप ए पी में जा करके जैसे ही आप टिक करते हैं तो पूछता है फाइल हमारी कहाँ रखी है, तो हम लोग माई कंप्यूटर में जाते हैं, माई कंप्यूटर के अंदर डी में जाते हैं, डी के अंदर देखते हैं कहीं Samsung की फाइल हमारी, जैसे गैलेक्सी ए फिफ्टी की फाइल अगर आप देखेंगे तो पहले ए पी में जाकर के हम लोग ए पी को लोड कर देंगे, फिर बी एल में जाएंगे, बी एल में जा कर के फिर हम लोग बी एल को लोड कर देंगे, फिर सी पी में जाएंगे, सी पी में जा कर के फिर हम लोग सी पी को लोड कर देंगे, इसमें जाएंगे तो फिर हम लोग सी एस सी को लोड कर देंगे।
ये चारों फाइलें लोड हो जाएंगे। उसके बाद मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कराएंगे तो यहाँ पर आपका पोर्ट बन करके आ जाएगा, com six, com Samsung, com five, ऐसा पोर्ट बन करके आ जाएगा। और फ्लैशिंग पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप फ्लैशिंग पे क्लिक कर देंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में Flash हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर चढ़ जाएगा, आपका मोबाइल फ़ोन का काम हो जाएगा। तो जो Samsung के मोबाइल फ़ोन आते हैं वो सारे Samsung के मोबाइल फ़ोन को हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से रिपेयर करते हैं। ये Samsung को मोबाइल फ़ोन को ठीक करने का तरीका है। जितने भी Samsung के एंड्रॉयड जो भी मोबाइल फ़ोन आएंगे सारे एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को हम लोग इस तरीके से आसानी से ठीक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि टूल्स एंड एफआरपी में जाएंगे तो टूल्स एंड एफआरपी का ऑप्शन आता है। यहाँ पर जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, न्यू मेथड को सिलेक्ट करेंगे। न्यू मेथड को सिलेक्ट करने के बाद रीसेट एफआरपी पे क्लिक कर देंगे। तो जितने भी Samsung के जो जेटू के मोबाइल फ़ोन आते हैं तो वो हम लोग यहाँ से एफआरपी को रीसेट कर सकते हैं। तो ये वाला जो ऑप्शन आता है, ये वाला ऑप्शन हमारा फ्लैशिंग के लिए यूज होता है। और ये वाला जो हमारा ऑप्शन आता है, यहाँ पर हम लोग जितने भी Samsung के मोबाइल फ़ोन आते हैं उनका हम एफआरपी को आसानी से हटा सकते हैं। ये न्यू मेथड में दिया हुआ है। उसके बाद ये वाला जो कॉलम रहता है ये तो चलिए हम लोग Samsung के लिए यूज़ करते हैं। अब हम बात करते हैं आगे चल करके, तो आगे जितने भी हमारे मोबाइल फ़ोन आते हैं तो उसके बाद हमने इसको क्लोज किया। उसके बाद फिर हम लोग जैसे एलजी का मोबाइल फ़ोन दिया हुआ है, एलजी के मोबाइल फ़ोन को अभी आप हाथों से रीसेट कर सकते हैं। रीसेट करने के बाद अब यहाँ पर जो भी मॉडल दिया, जैसे जी स्टाइल है, जी फोर है, जी फोर स्टाइल प्लस है, जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद रीसेट एफ आर पी को टिक करेंगे और आप मोबाइल फ़ोन के एफ आर पी को आसानी से रिमूव कर सकते हैं। या जो ऐसे भी मॉडल है जो यहाँ पर नहीं दिए हुए हैं तो भी आप यहाँ पर रीसेट एफ आर पी यूनिवर्सल से आप उसको Unlock कर सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ एल जी के मोबाइल फ़ोन को आप कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप इसके मिसलिनियस वाला ऑप्शन आता है इसमें आप जाएंगे तो इसमें यहाँ पर आसूस का ऑप्शन दिया हुआ है। आसूस के मोबाइल फ़ोन के सारे मॉडल आते हैं, उनको भी आप सेलेक्ट करके रीसेट कर सकते हैं। और ये जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर एडीबी मोड में, जैसे हमारा मोबाइल फ़ोन आता है, यदि फ़ोन को हम फास्ट बूट मोड में कनेक्ट करा लेते हैं तो हमारे जैसे मीडिया टेक का एफआरपी को रीसेट कर सकते हैं, क्वालकॉम का एफआरपी को रीसेट कर सकते हैं, मोटोरोला के एफआरपी को रीसेट कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे इसके अंदर फीचर दिए हैं जिनको आप यूज करके मोबाइल फ़ोन में, जैसे S P D C P U आता है उसको अगर लॉक तो हाथों से टूट जाता है, फॉर्मेट हो जाता है, लेकिन एफ आर पी होता है वो आप ए डी बी मोड में यहाँ से उसको एफ आर पी को हटा सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आज हमने आपको बताया कि Samsung के जितने भी मोबाइल फ़ोन आते हैं या एलजी के मोबाइल फ़ोन आते हैं या और भी कंपनी के जो मोबाइल फ़ोन आते हैं उनको किस तरीके से आप अनलॉकिंग करेंगे। ये मोस्टली जो हमारा जो टूल यूज किया जाता है वो हम लोग ज़्यादातर Samsung के जो मोबाइल फ़ोन आते हैं या छोटे कैटेगरी के मोबाइल फ़ोन आते हैं आप उनसे आसानी से Unlock कर सकते हैं। एक बात का आप ध्यान रखिएगा कि Samsung के मोबाइल फ़ोन में यदि पासवर्ड लगा है, अगर आप उसको इसके माध्यम से Unlock करेंगे तो नहीं होगा, उसको सबसे पहले हार्ड रीसेट करना पड़ेगा। जब हार्ड रीसेट हो जाएगा तो उस मोबाइल फ़ोन में एफआरपी लग जाएगा। जब उसमें एफआरपी लग जाएगा तो फिर हम लोग क्या करेंगे, उस मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देंगे। जैसे आप उस मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देंगे तो रीसेट करने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन Unlock हो जाएगा। आपका मोबाइल फ़ोन हैंग, लोगो या रीस्टार्ट ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आती तो रीसेट करने से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर रीसेट करने से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, अगर रीसेट करने के बाद हमारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो फिर हम लोग उसको Flash करते हैं। तो ये आज दोस्तों मैंने आपको बताया कि Samsung कंपनी के जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं या एलजी कंपनी के मोबाइल फ़ोन आते हैं, उनको किस तरीके से हम मोबाइल फ़ोन को रीसेट करेंगे उसके बारे में बताया हुआ है। तो ये हमारा जो टूल रहता है, आज मैंने आपको G S M U M T G S M five point five point one इसके बारे में बताया हुआ है। इसके माध्यम से आप जितने भी Samsung के जो मोबाइल फ़ोन आते हैं उनके बारे में मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं, उस मोबाइल फ़ोन को हार्ड रीसेट कर सकते हैं, एफ आर पी को हटा कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन को फ्लैशिंग कर सकते हैं, जितने भी सारे काम हैं सारे काम को बहुत आसान ढंग से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको Samsung के मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका बताया है। ये जो डोंगल आता है ये समथिंग चार हज़ार रुपये के अप्रॉक्स में डोंगल आता है। या जो ऐसे लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन में हार्डवेयर की रिपेयरिंग कर रहे हैं, अगर सॉफ्टवेयर की रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं या वीडियो के माध्यम से सीखना चाहते हैं, कुछ भी अगर चाहते हैं, अगर ये डोंगल परचेस करना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरा नाम राघवेंद्र और नीचे जो नंबर दिया हुआ है six three nine one seven double one seven double one है, आप इस नंबर पर आप संपर्क करिए, कॉल करिए, या six three nine one two double one two double one इस नंबर कॉल करिए, मैसेज करिए, वीडियो कॉल करिए। अगर आपको इंक्वायरी लेना चाहते हैं, डोंगल के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं या सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग के बारे में पूरा कंप्लीट सीखना चाहते हैं, ए से लेकर जेड तक एंड्रॉयड फ़ोन के बारे में आप सीखना चाहते हैं या पूरी कंप्लीट रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो आप ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे पास एक लोग ज्वाइनिंग के लिए आए थे, एडमिशन के लिए आए थे, उन्होंने आज अपना <coughs> जानकारी लिया, इन्फॉर्मेशन लिया, पैसा भी जमा कराया और अपने कोर्स के लिए बोला कि सर मैं सोमवार से क्लास में आऊँगा, और आज आए, अपना क्लास भी करी। क्लास करने के बाद उन्होंने ये बोला कि सर मैं 10 साल पहले, 8 साल 10 साल पहले मैं मोबाइल फ़ोन के रिपेयरिंग काम सीखने के लिए एक जगह गया था और वहाँ पर मुझे पहले सर्किट चार्ट के बारे में, नोकिया फ़ोनों के बारे में या फ़ोन को खोलना, चार्जिंग कनेक्टर डालना, इन सब चीज़ों के बारे में सीखा था। और सीखने के बाद फिर मैंने क्या किया कि साल डेढ़ साल मैंने काम किया, मुझे उसमें कुछ समझ भी नहीं आया, जो सर की तरफ था मुझे सपोर्ट नहीं मिला। उन्होंने पाँच छः महीने सीखता रहा सीखता रहा, फिर बाद में उन्होंने साल भर बाद बंद करके कोई दूसरी लाइन स्विच कर ली। तो सीखने के बाद मैंने सीखा ना सीखा, आधा इधर उधर की तरफ से ऐसे ही रह गया। तो सर मैंने साल डेढ़ साल काम किया और मैंने अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाया, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, दो चार मोबाइल फ़ोन भी ख़राब हो गए, तो फिर मैंने उस लाइन को छोड़ दिया। मैं दूसरी लाइन में जॉब करने लगा। जब दूसरी लाइन में जॉब करने लगा तो हमको वहाँ पर दस हज़ार बारह हज़ार सैलरी मिलने लगी और दस बारह साल हो गया सर मेरे को नौकरी करते करते, लेकिन आज भी मेरे को बारह तेरह हज़ार ही मिलते हैं, उससे ज़्यादा पैसे नहीं मिलते। तो मैंने सोचा कि जो यार मैं पहले लाइन में करता था इतना तो पाँच छः हज़ार चार हज़ार रुपये पहले ही भी कमा लेता था, लेकिन आज हमारे साथ के जो दोस्त हैं जो कई लोग सीख करके लगे रहे, काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो उसको भी फिर से उसका मन हुआ, इंटरेस्ट हुआ, और इंटरेस्ट होने के बाद उसका नाम हर्ष है, उसका फिर से इंटरेस्ट हुआ और आज सर उन्होंने अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स को ज्वाइन किया। और कोर्स ज्वाइन करने के बाद क्लास लेना स्टार्ट किया है, ताकि वो चाहते हैं कि फिर हम उस तरीके से खड़े हो सकें। तो हमारा सर जी, आप कहते हो सर जी आपका ये बताने का क्या फ़र्ज़ बनता है? हमारा एक बताने का फ़र्ज़ ये बनता है कि सर आदमी जो जिस लाइन में रह रहा है, जिस लाइन में काम कर रहा है, अगर उसने फ्यूचर अपना उस लाइन में काम किया हुआ है तो किसी दूसरी लाइन में काम करने लगे या काम करने का मन हो जाए या समय काटने लगे तो सर समय ही काट रहा है, लेकिन उसका कभी ज़िंदगी में इंटरेस्ट नहीं रहता, क्योंकि आदमी का लाइफ में इंटरेस्ट उसी चीज़ में रहता है जिस चीज़ में काम करने का मन आता है या जिस चीज़ में काम करता है या उसकी खुद की दिल इच्छा होती है। जब तक उसकी खुद की दिल इच्छा नहीं होगी तब तक वो अच्छी तरीके से काम नहीं कर सकता और उसका काम करने में मन नहीं लगेगा। तो आज उन्होंने फिर ज्वाइन किया, बोले कि सर मैं सीख करके फिर एक बार खड़ा होऊंगा और अपनी मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की शॉप खोलूंगा, क्योंकि उनको कह रहे हैं कि सर मुझे आपकी वीडियो के माध्यम से सर मुझे बहुत चीज़ सीखने को मिला कि पहले सर जो रजिस्टर कैपेसिटर हैं, बेसिक के बारे में, डिस्प्ले के बारे में, स्क्रीन के बारे में, डेड फ़ोन को चेक करने का तरीका है, ऐसा मुझे बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं मिल पाया था। लेकिन आज आपकी वीडियो के माध्यम से मुझे इतना सारा जानकारी मिला या इतना सारा चीज़ सीखने को मिला, तो सर मुझे फिर से मेरी इच्छा आ गई। कह रहे हैं कि सर मैं आपको एक महीने से फॉलो कर रहा हूँ, कि एक महीने से आपकी वीडियो को देख रहा हूँ कि आप जो चीज़ बता रहे हैं, जो चीज़ समझा रहे हैं या आपके शॉर्ट्स को देख रहा हूँ, लेकिन उसके बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि चलो सर के पास चलते हैं, फिर एक सारी चीज़ों को सीखते हैं और ज़िंदगी में देखते हैं एक बार कि कोई दिक्कत नहीं, हमारा पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये का चला जाएगा, ऐसे यूं ही चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक बार मैं फिर उस चीज़ को काम सीखूंगा और काम सीखने के बाद अच्छी तरीके से फिर काम करना चाहता हूँ। तो दोस्तों मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ कि वो सर मेरे पास आए और मैं उनको एक विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि पहली बात तो पूरा कंप्लीट तरीके से सीख करके जाएंगे, मैं उनको अच्छे तरीके से सिखा करके भेजूंगा। और दूसरी बात ये आती है कि अगर हम अपने किसी नए बिजनेस में स्विच होना चाहते हैं या कोई अपना नया बिजनेस करना चाहते हैं या कोई नया बिजनेस को प्लान करना चाहते हैं, तो हमारे दिमाग में एक बात आती है कि यार हम कोई नया बिजनेस तो करने जा रहे हैं, लेकिन क्या हमको उस चीज़ के बारे में प्रॉपर नॉलेज है, उस चीज़ के बारे में हमको सही तरीके से काम करने का तरीका पता है, क्या हम उस काम को अच्छी तरीके से कर पाएंगे, या हम जो जॉब कर रहे हैं या नौकरी कर रहे हैं या पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं उसके बाद इन सब चीज़ों को छोड़ करके हम अगर उस लाइन में जा रहे हैं तो क्या हम वो काम को कर पाएंगे? बिल्कुल आप बेशक कर सकते हैं, लेकिन आपको उस चीज़ के बारे में एक बात सबसे पहली बड़ी फर्स्ट बात आती है, वही बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपको एक अच्छी ट्रेनिंग का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी एक अच्छी ट्रेनिंग होती है तो आप, मैं गारंटी के साथ मैं कहता हूं कि आप जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को या आसानी से इन सब चीज़ों को रिपेयर कर पाएंगे और रिपेयर करने का तरीका सीख करके बेहतर तरीके से काम कर पाएंगे। क्योंकि अच्छी तरीके से काम वही कर सकता है जिसको सब चीज़ों के बारे में पूरा नॉलेज हो। और मेरे पास सर जी जो सीखने के लिए जो बच्चे आते हैं ना, वो पूरा कंप्लीट ए से लेकर जेड तक पूरा हार्डवेयर है, पूरा सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट चीज़ों के बारे में ट्रेनिंग सीखने के लिए आते हैं। आज सर मेरे पास एक और लोग सीखने आए थे, उन्होंने बोला कि सर खाली हमको हार्डवेयर हार्डवेयर सीखना है, हमको सॉफ्टवेयर नहीं सीखना। तो हमने उनको सलाह दिया कि अगर आपको खाली हार्डवेयर सीखना है और सॉफ्टवेयर नहीं सीखना तो इससे अच्छा आप काम नहीं सीखो तो अच्छा है।
क्यों? इसलिए अच्छा है क्योंकि भाई आप आधे अधूरे रह जाओगे, ना इधर के रहोगे ना उधर के रहोगे। आजकल सजी स्मार्टफोन का ज़माना है, स्मार्टफोन में 50 person काम तो सॉफ्टवेयर का है। उसमें से आप लोग में भी ये बहुत ऐसे लोग हैं जो खाली हार्डवेयर की रिपेयरिंग कर रहे हैं, charging pin, combo, touch mic, speaker, ringer या डेड फ़ोनों को ठीक करना, खोलना, पैक करना। अगर इतना ही काम कर रहे हैं और सॉफ्टवेयर का काम नहीं जानते तो आधा काम तो आप कर ही नहीं पाते, आधे तो आप वैसे ही बेकार हैं, अपाहिज जिसको बोलते हैं। कहते नहीं ज़िंदगी में अपाहिज वो होता है जो एक से चले और एक उसका बेकार हो। तो जब उसका हमारे रिपेयरिंग के लाइन में देखा जाए तो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों चीज़ें दो पहिए की तरह हैं। जब आदमी को दोनों चीज़ें आती है तभी वो पैरेलल अच्छी तरीके से काम करता है। अगर दोनों में से एक चीज़ उसका कमज़ोर होता है तो अपाहिज होता है। मार्केट में अगर देखा जाए तो 100 में से सजी 80 परसेंट लोग ऐसे हैं जो हार्डवेयर की रिपेयरिंग कर रहे हैं और सॉफ्टवेयर कर ही नहीं रहे। क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने सीखा नहीं, उनको अच्छी तरीके से ट्रेनिंग नहीं मिली, वो अच्छी तरीके से सीख नहीं पाए, या उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिला, या उनको सीखने को नहीं मिला। ऐसा नहीं कि वो इंसान नहीं है, वो काम नहीं कर सकते, वो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन बस ये है कि उन्होंने सीखा ही नहीं। और जब तक दोस्त अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में आप किसी काम को अच्छी तरीके से सीखेंगे नहीं, तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उसे ज़िंदगी में हमेशा परेशानी आती है। उन परेशानियों का एक ही हल है, एक ही सोल्यूशन है कि आप उस काम को सीख लो, सीख लो, सारे दर्द दूर हो गए। वरना आप झोला भर भर के मोबाइल फ़ोन जाओगे, किसी काउंटर पर ऐसे खड़े रहोगे, वो मोबाइल फ़ोन ठीक करेगा, बोलेगा लाओ भैया लॉक खुल के पचास रुपये लाओ, ये काम हो गया सौ रुपये लाओ, और आप पैसे दोगे। आपको पता है कि भैया उसने ऐसे पैसे ले लिए, लेकिन फिर भी आप अपनी जेब से पैसा निकाल के दे रहे हो, कस्टमर से मिले चाहे ना मिले, लेकिन आप दे रहे हो। क्यों? क्योंकि वो बंदा बैठा है, वो पैसा ले लेगा। वो आपका सौ रुपये काम पचास रुपये में कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसे पता है पैसा लेगा तभी करेगा, आपसे ले ही लेगा। कस्टमर आपको देना है चाहे दस दिन बाद दे, लेकिन वो आपसे पैसा ले लेगा। तो इसलिए दोस्त मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो पूरा कंप्लीट लीजिए। तो वो भी मेरे पास सर सीखने के लिए आए थे, तो मैंने उनको सर बताया, मुझे सर इस लाइन में सोलह सत्रह साल हो गए इस लाइन में काम करते करते, मैं सर बहुत सारा मैंने अनुभव लिया, बहुत सारी चीज़ें देखा है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आज मोबाइल फ़ोन की दुकान चला रहे हैं या अपना काम कर रहे हैं, उनको सफल होते हुए देखा, उनको फेल होते हुए देखा, उनका कॉन्सेप्ट भी देखा, उनका तरीका भी समझा है, सब चीज़ों को मैंने देखा हुआ है। और फिर बाद में वही लास्ट में कैलकुलेशन निकलता है कि वही आदमी अच्छी तरीके से सफल होता है जो अपना डेली बेसिस पे काम करता है, पूरा काम करता है, कंप्लीट काम करता है। उसके बाद कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो कोई भी मोबाइल फ़ोन रिटर्न होकर के नहीं जाता। अगर कोई भी मोबाइल फ़ोन आपसे रिटर्न होकर के नहीं जाएगा तो जाहिर सी बात है आपकी इनकम बढ़ेगी बढ़ेगी, क्योंकि ये अपना सर्विस का लाइन होता है। सर्विस के लाइन में एक बात तो कॉमन है कि अगर आप 10 मोबाइल फ़ोन में से 9 मोबाइल फ़ोन रिपेयर करेंगे तो आपको 9 का पैसा मिलेगा, 10 में से एक मोबाइल फ़ोन रिपेयर करेंगे तो आपको एक का पैसा मिलेगा। 9 मोबाइल फ़ोन आपका पानी में गया, अब 9 मोबाइल फ़ोन जो ठीक कर लेगा वो पैसा कमा लेगा। अब तुम काम करने के लिए तो पूरा दिन बैठे हो, लेकिन काम ही नहीं कर पा रहे हो, तो काम नहीं कर पा रहे हो तो प्रॉब्लम आनी आनी है। अब ऐसा नहीं कि आपकी शॉप है तो शॉप होने में कोई आदमी ग्लास या काम्बो डलवाने के लिए आएगा, वो लॉक खुलवाने के लिए भी आएगा।
रिपेयरिंग कराने के लिए आएगा और भी कामों के लिए आएगा। तो इन सब चीज़ों के सर जी जब आप मेरे पास जो भी बच्चे आते हैं, जो भी स्टूडेंट आते हैं तो पूरा कंप्लीट तरीके से ट्रेनिंग लेते हैं। तो सर मैंने उनको गाइडेंस दिया कि नहीं आप भैया पूरा काम सीखिए, अगर पूरा नहीं सीखना चाहते तो फिर आप कहीं से मत सीखिए, आप घर बैठिए आराम करिए, लेकिन आप जब पूरा सीखेंगे तो पूरा कंप्लीट तरीके से काम कर पाएंगे। तो सर मैं उनमें से आप भी लोगों को मैं सलाह देना चाहता हूँ या मैं आप लोगों को गाइडेंस करना चाहता हूँ <coughs> कि जब आप काम सीखना ही चाहते हैं तो पूरा कंप्लीट काम सीखें, और जब आप मेरे पास आएंगे तो मैं आपको कंप्लीट सिखा करके ही भेजूंगा। इस बात का मेरे से दावा है कि हम आपको ए से लेकर जेड तक, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक, सप्लाई सर्किट से लेकर बोर्नियो सिमेटिक से लेकर के, सारे सॉफ्टवेयर से लेकर के, सारे टूल से लेकर के, सब चीज़ों से लेकर के आपको मैं पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग दे करके भेजूंगा और अच्छे से तरीके से सिखा कर भेजूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने Samsung के बारे में आपको सिखाया हुआ है। वीडियो में आपको कैसा लगा, आपको क्या सारी चीज़ें समझ में आई, या कोई भी डाउट्स होते हैं या कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, हमसे इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों। इतना वीडियो हम आपको बड़ा मेहनत से बनाते हैं, और दूसरी बात कि हम खुद ट्रेनर हैं, हम उस चीज़ का वीडियो बनाते हैं और आपको देते हैं, तो आप भी कहीं ना कहीं उस वीडियो को अच्छे से समझिए। कोई प्रॉब्लम आती है तो हमसे फ़ोन करिए, पूछिए, और वीडियो को शेयर जरूर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि कहीं ना कहीं अगर हम आपके सिखाने में अगर आपको मदद करते हैं तो आप भी सर वीडियो को सब्सक्राइब करके, वीडियो को शेयर करके जाने अनजाने में हमारी मदद करिए और हमारा सपोर्ट करिए। वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।